जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। काली काली महाकाली, काली के पापनाशिनी, खड़ग हस्ते मुंड हस्ते, काली काली नमस्तुते। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी तम देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिये काम नाम देहि में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते। कामदे काम रूपस्ते सुभगे सुर सेविते करोमि दर्शन देव्यम सर कामार सिद्धयेत। हम हनुमते रुद्रात्मका हुम फट, ओम ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। सत्यवाणी चैनल से आज आप जेल में यदि कोई व्यक्ति हो, कारागार में कोई व्यक्ति हो, या किसी का तंत्र से बंधन कर दिया हो, तो उस बंधन को तोड़ने के लिए किसी का घर का बंधन कर दिया गया हो, किसी का व्यवसाय का बंधन कर दिया गया हो, किसी के हाथों का बंधन कर दिया गया हो, मांगलिक कार्यों का बंधन कर दिया गया हो, तो इसको तोड़ने के लिए बंदी मोचन मंत्र और स्तोत्र का प्रयोग किया जाता है। कोई भी मनुष्य इसको शुभ मुहूर्त में पूजा पाठ करके, जप तप करके, सिद्ध करके अपने परिवार के सदस्य को बंधन से मुक्त करा सकता है। या फिर यदि लगता है कि आप नहीं कर पाएंगे तो आप सत्यवाणी चैनल के जो व्हाट्सएप नंबर है nine eight nine three one two eight zero four seven और seven six four nine eight six two seven one two पर संपर्क कर सकते हैं। इस विद्या के अंतर्गत जो बंधन मोचन मंत्र और स्तोत्र है, इस विद्या से यदि किसी मनुष्य को दुर्भाग्यवश यानी पिछले जन्म के कर्म के अनुसार यदि दुर्भाग्य उत्पन्न हो गया है, तो दुर्भाग्यवश वो यदि कारागार में चला गया हो, उसको कोई सजा हो गई हो, जेल यात्रा हो गई हो, या किसी दुष्ट व्यक्ति के बंधन में कोई अपना संबंधी कैद हो जाए, तो ऐसी विकट परिस्थिति में उसकी मुक्ति हेतु एक बंदी देवी होती है, उसकी उपासना करनी चाहिए। इसकी उपासना करने से बंधन टूट जाता है या जेल से कैदी को मुक्ति मिलती है।
इस बंदी देवी का एक यंत्र भी है, मंत्र भी है और स्त्रोत भी है। तीनों का पूजा पाठ करना होती है। तो बंदी देवी यंत्र अथवा भगवती दुर्गा जी के समक्ष इन स्त्रोत और मंत्र का जप किया जा सकता है और कम से कम इसको सिद्ध करने के लिए, यानी इस बंधन से मुक्त कराने के लिए पाँच लाख जप कम से कम करना होता है और दशांश हवन किया जाता है, तो यह काम करना प्रारंभ करता है। मंत्र बहुत छोटा है, इसलिए इस मंत्र का जाप करें और एक स्त्रोत है उसका ग्यारह बार पाठ करें और रोजाना माँ भगवती को, बंदी देवी को प्रसाद के रूप में खीर और मालपुए का भोग लगता है। यानी कि गाय के सूखे गोबर के ऊपर खीर देना है हवन के रूप में और मालपुए का भोग लगाना है। और जो व्यक्ति स्वयं अनुष्ठान करने की पर्याप्त विधि न जानते हो या उसके पास समय का अभाव हो या अनुष्ठान करने का उसको अभ्यास न हो, तो ऐसी परिस्थिति में किसी योग्य विद्वान या गुरु से यह अनुष्ठान आप करवा सकते हो। तो यह अनुष्ठान करवाने के लिए आप देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से संपर्क कर सकते हैं। स्वयं कैदी भी किसी भी कैद से मुक्ति हेतु मानसिक रूप से इस मंत्र का जप कर सकता है। कैद में पक्षी जो पिंजरे में बंद रहते हैं उनको मुक्त कराना अच्छा पुण्य का काम होता है। इस शुभ कर्म के संपादन से कैदी को मुक्ति मिलती है और शीघ्र ही देवी सहायता भी प्राप्त होती है। परंतु मेहनत करना होती है, अनुष्ठान करना होता है, पैसा खर्च करना पड़ता है, त्याग तो करना ही हो करना होगा। तो इसका जो विधान है पूरा, उसमें विनियोग किया जाता है। पहले ओम अस्य सी बंदी मंत्रस्य भैरव ऋषि त्रिपुष्ट छंद बंदी देवता भवबंध कारागर बंधन मुक्तये जपे विनियोगः। जप करना पड़ता है इसके मंत्र का। फिर न्यास करना होते हैं। <coughs> कोई भी अनुष्ठान करें, विशेष उद्देश्य से करें, तो उसका न्यास अत्यंत आवश्यक होता है। तो ओम हृदयाय नमः, ओम हिली शीर्षे स्वाहा, ओम हिली शिखाय वषट, ओम बंदी कवचाय हुम, ओम देव्ये नेत्रताय वषट, ओम नमः अस्त्राय फट।
अब इसका ध्यान बोला जाता है, सतोय पाथोद समान क्रांति अभोज्य पीयूषकरी हस्ताम सुरंगना सेवित पाद पद्माम भजामी बंदी भवबंध मुक्तये। ये उस बंदी देवी की ध्यान है। इसका जो मंत्र है, ओम हिली हिली बंदी देव्ये नमः। बहुत छोटा सा मंत्र है, तो इसको आप कम से कम जैसा बताया गया है पाँच लाख जप करना होते हैं। इसका बड़ा मंत्र भी है, ओम ऐं ह्रीं श्रीं बंधी और अमुक अमुक व्यक्ति का नाम बंध मोक्षम कुरु कुरु स्वाहा। मतलब जो व्यक्ति बंधन में है उसका नाम ले बीच में और इस मंत्र का भी पाठ कर सकते हैं। इसका नवाक्षर मंत्र भी है, ओम राम होम बंदी देव्ये स्वाहा। इस मंत्र के कव्य ऋषि त्रिपुष्ट छंद रीम बीजम होम कीलकम और बंधन मुक्ति के लिए विनियोग किया जाता है। और इसका जो एक यंत्र भी होता है, उस यंत्र के जो आवरण होते हैं, चार आवरण होते हैं, षटकोण, अष्टदल, भूपुर बनाकर आवरण की पूजा की जाती है। तो इसमें प्रथम आवरण, द्वितीय आवरण, तृतीय आवरण और चतुर्थ आवरण की पूजा होती है। और इस यंत्र के बीचों बीच में देवी का पूजन करके जप आरंभ करते हैं। यानी यह इसका विधान है कि जप करने के पहले एक यंत्र बनाया जाता है, उस यंत्र में जो है षट दल कमल होते हैं और उसके अंदर इन शक्तियों का वास होता है। ओम काल्ये नमः, ओम ताराय नमः, ओम भगवते नमः, ओम कुब्जाय नमः, ओम शीतलाय नमः, ओम त्रिपुराय नमः, ओम मातृकाय नमः, ओम लक्ष्मे नमः, ओम इंद्राय नमः, ओम अग्ने नमः, ओम यमाय नमः, ओम नैऋत्ये नमः, ओम वर्णाय नमः, ओम वायवे नमः, ओम कुबेराय नमः, ओम ईशानाय नमः, ओम ईशान ओम पूर्व के मध्य में ओम ब्रह्मणे नमः, ओम अनंताय नमः, ओम रजाय नमः, ओम शक्ते नमः, ओम दंडाय नमः, ओम खड्गाय नमः, ओम पाशाय नमः, ओम अंकुशाय नमः, ओम गदाय नमः, ओम त्रिशूलाय नमः, ओम पद्माय नमः, ओम चक्राय नमः। और उसके बाद यंत्र के मध्य में देवी जी का पूजन किया जाता है। तो जैसा कि पूरा आपको मैंने विधान बता दिया है, और जो व्यक्ति जेल में हो या किसी कारागार में हो, किसी के बंधन में हो, तो उसके नाम से कैद में जो पक्षी होते हैं उनको छुड़ाना भी होता है। इसका एक बंदी मोचन स्त्रोत भी है, उसका भी पाठ साथ साथ करना होता है। तो ये पाठ बंदी स्त्रोत जो बड़ा है, इसका कम से कम ग्यारह पाठ करना चाहिए रोजाना। जैसा कि अधिकांश लोग सुख भगवान की कोई विशेष पूजा जपादि नहीं करते हैं, सुख में नहीं करते हैं, केवल संकट काल में ही ईश्वर की मंत्र उपासना करते हैं। ऐसे व्यक्तियों को ईश्वरीय सहायता देरी से मिलती, क्योंकि वो रोज भगवान को याद नहीं करते। इसलिए मैं बारंबार रोजाना आपको बोलता हूं कि रोजाना भगवान का स्मरण करो, और जो हम 40 नाम बोलते हैं उनका नाम का स्मरण करने से सभी करीब करीब सभी देवी देवता, आपके इष्ट देवता, कुल देवता, स्थान के देवता, स्थापित देवता, ब्रह्मांड के देवता, ब्रह्मा विष्णु महेश, सभी का नाम उसमें आ जाता है। यदि आप उनको रोजाना याद करोगे दिन में 3 बार, तो कभी कोई स्पेशल अनुष्ठान करना पड़ा तो सभी देवी देवता आपकी ईश्वरीय सहायता तुरंत प्राप्त होती है। तो चाहे सुख हो चाहे दुख हो, ईश्वर को रोजाना याद करना चाहिए। तो दिन में 3 बार भोजन करने के पहले याद कर लें। ओम श्रीमन महागणाधिपते नमः, ओम उमा महेश्वराभ्यो नमः, ओम शची पुरंदराभ्यो नमः, ओम वाणी हिरण्यगर्भाभ्यो नमः, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः, ओम कुलदेवताभ्यो नमः, ओम इष्ट देवताभ्यो नमः, ओम ग्राम देवताभ्यो नमः, ओम स्थान देवताभ्यो नमः, ओम स्थापित देवताभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो तीर्थेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ऋषिभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो सिद्धाय नमः, ओम नवग्रह देवताभ्यो नमः, ओम वास्तु देवताभ्यो नमः, ओम गुरुभ्यो नमः, ओम मातृपितृचरणकमलेभ्यो नमः, ओम पितृभ्यो नमः, ओम चतुष्षष्टि योगिनी देवेभ्यो नमः, ओम षोडश मातृका देवेभ्यो नमः, ओम सप्तगत मातृका देवेभ्यो नमः, ओम सप्तसागरेभ्यो नमः, ओम सप्तऋषिभ्यो नमः, ओम सप्तनदीभ्यो नमः, ओम छम क्षेत्रपालाय नमः, ओम बम भैरवाय नमः, ओम क्रीं कालिकाय नमः, हम हनुमते नमः, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमो नमः, ओम ब्रह्मणे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम महेश्वराय नमो नमः, ओम ईशानाय नमः, ओम रुद्राय नमः, ओम परमात्मने नमो नमः। तो इस प्रकार से इन शक्तियों को रोजाना दिन में 3 बार याद करना चाहिए, ताकि विशेष समय पे ये शक्तियाँ आप जब याद करें विशेष संकट के समय पे, तो ये आपको ईश्वरीय सहायता तुरंत प्राप्त होती है। अधिकतर मनुष्य संकट काल से मुक्त होने के लिए बहुत अधिक व्याकुलता में एक साधना कर्म को छोड़कर दूसरे और दूसरे को छोड़कर कई साधना कर्म करते रहते हैं। यानी कि जब मनुष्य के पास संकट आता है तो वो चारों तरफ हाथ पैर फैलाता है, चारों तरफ हाथ पैर डालता है और अलग अलग प्रकार की अलग अलग साधना करते रहता है। तो ऐसे अलग अलग साधना नहीं करनी चाहिए। साधना पद्धति की यह स्थिति बिल्कुल गलत है। यानी ठीक है, संकट आ गया, बहुत ज़्यादा संकट आ गया है, आपका मन व्याकुल हो गया है, तो अलग अलग एक साधना कर्म पूरा नहीं हुआ, आपने दूसरा साधना करना चालू कर दी, दूसरी के बाद तीसरी चालू कर दी, ऐसे अलग अलग गुरुओं के द्वारा अलग अलग उपाय बताए जाते, वो नहीं करना चाहिए। इस जल्दबाजी से कष्ट कम नहीं होते हैं और अधिक बढ़ जाते हैं। यानी किसी एक शक्ति के चरण पकड़ने से आप इस भव सागर से तर सकते हो। इसीलिए मनुष्य की मानसिक स्थिति भी अलग अलग साधना करने से भंग हो जाती है और एक तो उसके ऊपर कष्ट आया हुआ है, संकट आया हुआ है, फिर आप अलग अलग साधना करते हो उस संकट को दूर करने के लिए जो बिल्कुल अनुचित है। तो आप किसी एक शक्ति के ऊपर पूर्ण रूप से श्रद्धा और विश्वास रखें, क्योंकि अलग अलग साधना करते हैं तो ऐसा लगता है कि आपको ईश्वरी शक्ति में विश्वास नहीं है। फल देना केवल ईश्वर के अधीन है, आपको केवल कर्म करना है। ईश्वर को ही यह निश्चित करने दे कि आपको साधना कर्म का फल आपको कब मिलेगा। अभी तक किसी गुरु या विद्वान के पास ऐसी शक्ति नहीं है जो कि ईश्वर को शीघ्र फल देने के लिए बाध्य कर दे या विवश कर दे। सभी लोगों का भाग्य अपने अपने कर्म के अनुसार अलग अलग होता है। दुर्भाग्य भी हर मनुष्य का अलग अलग समय पे आता है और कभी-कभी बहुत ज़्यादा ऐसा भी हो सकता है कोइंसिडेंस कि सभी व्यक्तियों का दुर्भाग्य ने गलत ग्रह नक्षत्र एक ही समय पे आ जाता है। तो दुर्भाग्य साधारण स्तर का भी हो सकता है और यदि दुर्भाग्य साधारण स्तर का हो तो साधना के माध्यम से शीघ्र कार्य संपन्न हो जाता है। परंतु दुर्भाग्य यदि प्रबल रहा, यानी पाप बहुत ज़्यादा रहे और श्राप बहुत ज़्यादा रहे, तो स्वाहा करने के लिए इन पापों को और श्रापों को दूर करने के लिए या जलाने के लिए कई बड़े अनुष्ठान करना पड़ते हैं। छोटे मोटी जीवन में जो संकट आते हैं उनको तो छोटी मोटी साधना और पूजा पाठ से दूर कर सकते हो, परंतु जब बड़ा संकट आता है तो उसके लिए बड़ा अनुष्ठान करना पड़ता है।
मान लीजिए उदाहरण के लिए कि आप किसी संकट से मुक्ति हेतु किसी मंत्र की रोज ग्यारह माला करते हो और यदि उस संकट का निवारण नहीं हो रहा है तो आप उस जप की माला जो है उसकी ग्यारह माला के बजाय इक्कीस माला कर दो, इकतीस माला कर दो, परंतु मंत्र के ऊपर विश्वास रखो या देवता के ऊपर विश्वास रखो, पूर्ण रूप से समर्पण भाव होना चाहिए, उसमें शंका नहीं होनी चाहिए। और जिसके द्वारा भी यह मंत्र दिया गया है, आपको साधना दी गई हो, उसका जो विधान होता है उस विधान का अक्षरशः पालन करना चाहिए। तो मेरा सभी साधक जन से अनुरोध है कि एक ही देवता की उपासना से उपासना करें और उसी को पूर्ण कंसंट्रेशन के साथ में, पूर्ण समर्पण भाव से एक ही शक्ति में लीन रहें, तो इसी में जो साधना करता है उसका परम कल्याण होता है। मनुष्य यदि भटकता है साधना के दौरान या ऐसा कोई संकट आता है और उसमें अनुष्ठान करता है और भटकता है, तो उसका कहीं पर भी कोई भी कार्य पूर्ण नहीं होता है। मंत्र, देवता और गुरु से श्रेष्ठ कोई नहीं है, तो मंत्र अवश्य फलीभूत होगा। इसी दिव्य विचारधारा से मंत्र की साधना करना चाहिए। और जब साधना करें तो नित्य दैनिक कर्म जो भी आपके होते हैं उनका भी धर्मपूर्वक संपादन करो, उनको भी पूर्ण करो। एक तरफ मंत्र साधना रूपी शुभ कर्म आप कर रहे हैं और दूसरी तरफ यदि आप अपने दैनिक जीवन में अनैतिक कार्य कर रहे हो तो ईश्वर असमंजस में पड़ जाता है। यानी कहने का हमारा अर्थ यहाँ पर यह है कि मनुष्य को अपना आचरण भी सुधारना चाहिए। आचरण का मतलब हो गया जिसे समाज पाप कर्म कहता हो, जिसे धर्म अधर्म कहता हो और जिसे धर्म पाप कर्म कहता हो, वह कार्य हमेशा हमेशा के लिए छोड़ने का संकल्प भी लेना चाहिए। आप दैनिक नित्य कर्मों में यदि झूठ बोलते हो, दैनिक नित्य कर्मों में यदि किसी को लूटते हो और एक तरफ आप साधना कर रहे हो किसी को बंधन से मुक्त कराने के लिए, तो उसमें वो साधना फलित नहीं होती है। ईश्वर भी असमंजस में बढ़ जाता है कि मैं इसको साधना का फल दूं कि इसको ये जो पाप कर्म कर रहा है उसका फल दूं।
इसीलिए धर्म परायण पुरुष जो होता है वह नित्य कर्म जो होते हैं उनको त्याग देता है और फिर साधना करता है, ताकि उसके हाथों से किसी की गलत क्रिया न हो जाए, गलत विचार उत्पन्न न हो जाए, मन में विकार उत्पन्न न हो जाए। अब क्या होता है कि हम भोजन करते हैं जैसे, तो ईश्वर ने भोजन की व्यवस्था भी की है हर मनुष्य के लिए। यदि भोजन में कीड़े पड़ गए हो, यदि कोई भोजन के ऊपर कुत्तों ने दृष्टि डाल दी हो, यदि किसी मनुष्य ने उस भोजन को मुंह से फूंक फूंक करके ठंडा करा हो, जो झूठा हो जाता है, जो अध पका हो, जिसको किसी ने चख लिया हो, जो शुद्धता पूर्वक तैयार न किया गया हो, जिसमें फटे आसनों पर बैठकर भोजन कराया हो, जो अपने समीपवर्ती जो व्यक्ति पास बैठा है उसको न दिया गया हो, विपरीत दिशा में बैठा गया हो, विपरीत कोण की ओर बैठ कर के खाया गया हो, या फिर दोनों संध्याओं के समय पे, यानी कि सुबह ब्रह्म मुहूर्त में दिन और रात के मिलन के समय पे और शाम को भी दिन और रात के समय के मिलन पे भोजन किया गया हो, और ऐसे भोजन को बाजा स्वर ताल के साथ खाया गया हो, ऐसा भोजन जिसे रजस्वला स्त्री के द्वारा लाया गया हो, बनाया गया हो और देखा गया हो, ऐसा भोजन दूषित भोजन हो जाता है। जो और किसी दोष से युक्त हो, ऐसा कोई भी खाने पीने का सामान तुम्हारी पुष्टि के लिए यदि कोई व्यक्ति देता है तो उसे नहीं खाना है। जब भी कोई हवन पूजन किया जाए तो श्रद्धा भाव से किया जाए, बिना नहाए बिना जल के अवहेलना पूर्वक यदि कोई दान देते हैं, जो व्यर्थ की पड़ी हो या फेंक दी जाने वाली हो, ऐसी वस्तु का दान देते हो और अत्यंत अभिमान से देते हो, दोष से, क्रोध से तथा कष्ट मानकर किया हुआ दान, इसका फल प्राप्त नहीं होता है। इसीलिए धर्म की दृष्टि से साधना करना चाहिए और सत्य की अवहेलना पूर्वक अध्ययन भी नहीं करना चाहिए।
तो मनुष्य को इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर जो चीज़ आखिरी में बताई गई है साधना सिद्धि के लिए कि कीड़े पड़ गए हो वो भोजन नहीं करना चाहिए साधना के दौरान या कभी भी। कुत्तों ने दृष्टि डाल दी हो ऐसे भोजन को कुत्तों को खिलाने के लिए दे देना चाहिए। और जो भोजन मुंह से फूंक मार करके ठंडा किया गया हो ऐसा भोजन भी साधना काल में नहीं करना चाहिए। जो भोजन झूठा हो और अध पका हो ऐसा भोजन साधना काल में नहीं करना चाहिए। ऐसे भोजन को जिसने पहले चख लिया हो उस भोजन को भी नहीं करना चाहिए। और जो शुद्धता पूर्वक भोजन तैयार नहीं किया गया हो उस भोजन को भी साधना काल में नहीं खाना चाहिए। और फटे आसन पर बैठ कर के भोजन नहीं करना चाहिए। और यदि आपके साथ में कोई व्यक्ति बैठा हो तो उसे भी भोजन अवश्य खिलाना चाहिए। यदि आप उसको नहीं खिला के भोजन करते हो तो ऐसा भोजन भी साधना में अशुद्ध माना गया है। यानी ये कौन, ये कोई सी भी साधना हो, परंतु हम यहाँ बात कर रहे हैं बंदी मोचन की साधना। इस साधना में मनुष्य जब साधना करेगा तो भोजन तो करेगा ही करेगा। तो इन चीज़ों का अवश्य ध्यान रखें और विपरीत दिशा में बैठ कर के भी भोजन नहीं करना चाहिए, यानी दक्षिण दिशा में बैठ कर के भोजन नहीं करना चाहिए, अथवा तिकोने में बैठ कर के तिकोने की ओर मुंह करके भोजन कर नहीं करना चाहिए। दिन और रात के मिलन के समय पे सुबह और शाम को दिन और रात का मिलन होता है, ब्रह्म मुहूर्त और संध्या बेला का वक्त होता है, उस समय भी साधक मनुष्य को भोजन नहीं करना चाहिए। नाच गाने के साथ में, स्वर ताल के साथ में भी भोजन नहीं करना चाहिए। यानी साधना काल में नाचना, गाना, स्वर ताल को सुनना, ये आपको नहीं करना चाहिए। रजस्वला स्त्री यानी मासिक धर्म से युक्त स्त्री, अशुद्ध स्त्री के हाथ का बनाया हुआ भोजन भी नहीं खाना चाहिए, उसके द्वारा लाया गया भोजन भी नहीं खाना चाहिए और उसके द्वारा देखा गया भोजन भी नहीं खाना चाहिए, अन्यथा आपका पुण्य क्षय होता है।
और कोई भी भोजन जो किसी दोष से युक्त हो, ऐसा कोई भी खाने पीने का सामान जिसके अंदर दोष हो, उसको भी साधक मनुष्य को नहीं खाना चाहिए। अब साधना जब करते हैं, बंधन मोचन की साधना करोगे तो श्रद्धा से हवन करना है, पूर्ण श्रद्धा भाव से हवन करना है। बिना श्रद्धा के हवन नहीं करें, बिना स्नान किए हवन नहीं करें, बिना जल के हवन नहीं करना चाहिए और अवहेलना पूर्वक कोई भी दान नहीं देना चाहिए। यानी दान देने के लिए कोई मना कर रहा है, किसी ने टोका टाकी कर दी तो फिर उसका दान नहीं देना चाहिए। और ऐसी वस्तु जो आपके घर में व्यर्थ पड़ी हो या आगे समय आने पर उसे फेंक दी जाएगी तो उसको दान समझ के मत दीजिए, उसको ऐसे ही दे दीजिए। और कोई भी दान देना है तो विनम्रता के साथ दीजिए, अत्यंत विनम्रता के साथ देना है, अभिमान के साथ में नहीं देना है। जब भी कोई दान करें, क्रोध के साथ दान नहीं करना है, दोष से अभी दान नहीं देना है और दान देते समय कष्ट नहीं होना चाहिए। यदि आप ये सब कर्म करते हैं, इनका पालन करते हो, तो ही आपकी ये बंदी मोचन की साधना सफल होगी, अन्यथा नहीं होगी। और जो भी कार्य करें इस साधना के दौरान धर्म की दृष्टि से करें और जो सत्य हो वही करें, सत्य की अवहेलना नहीं करें, तो ही आपका ये बंधन मोचन स्रोत जो है ये काम करेगा, अन्यथा काम नहीं करेगा। तो बहुत से मनुष्य इसका प्रयोग करते हैं और फिर कहते हैं कि साहब आपने बताया था, हमने पूरा किया, परंतु कुछ भी नहीं हुआ, हमारे पैसे अलग बर्बाद हो गए। तो ये जो नियम हमने बताए हैं, इन नियमों का पालन अवश्य करना है। तो बंदी मोचन स्रोत बंदी देवी नमस्कृत्यम वरदा भय शोभिताम तदग्रयाम शरणम गच्छे शीघ्र मोक्षम ददातु मे। बंदी कमल पत्राक्षी लोह श्रृंखल भंजनी कुरु में देवी शीघ्रम मोक्षम ददातु मे। त्वं बंदी त्वं महामाया त्वं दुर्गा त्वं सरस्वती त्वं देवी रजनी चैव शीघ्रम मोक्षम ददातु मे। मेह प्रसादम संसार तारिणी बंदी सर्व काम प्रदायिनी सर्वलोकेश्वरी देवी शीघ्रम मोक्षम ददातु मे। तम ह्रीं स्वत्मेश्वरी देवी ब्रह्माणि ब्रह्मवादिनी त्वं वे कल्पक्षम कत्रिम शीघ्रम मोक्षम ददातु मे।
देवी धात्री धारित्री च धर्मशास्त्र भाषिणी दुःस्वाम्बराणी देवी शीघ्रं मोक्षं ददातु मे। नमस्तुते महालक्ष्मी रत्नकुंडल भूषिते शिवास्यार्धांगिनी चैव शीघ्रं मोक्षं ददातु मे। नमस्कृत्यं महादुर्गा भय दुर्गति हारिणी शिवां महादुःखहरां चैव शीघ्रं मोक्षं ददातु मे। इदं स्तोत्रं महापुण्यं यः पठन् नित्यं च सर्वबंध विनिर्मुक्तो मोक्षं च लभते क्षणात्। ये नौ उसमें स्त्रोत दिए हुए हैं, नौ मंत्र दिए हुए हैं, इनका पाठ करना होता है ग्यारह बार कम से कम। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज और जय बंदी देवी। तो ये बंदी देवी का पूरा मैंने आपको विधान बता दिया है कि बंदी देवी का मंत्र और स्त्रोत को किस प्रकार से प्रयोग करें कि यदि आपके ऊपर तंत्र का बंधन हो, मंत्र का बंधन हो, यंत्र का बंधन हो, या आपका कोई व्यक्ति किसी के बंधन में हो, या कोई व्यक्ति कारागृह में चला गया हो, या फिर किसी को जेल की यात्रा हो गई हो, इन सबको छुड़ाना हो तो उसके लिए यह अनुष्ठान संपन्न किया जाता है। ओम हिली हिली बंदी देव्ये नमः। ओम हिली हिली बंदी देव्ये नमः।